हेलो दोस्तों, ये है unwantedkit और इसका यूज़ अनवांटेड प्रेगनेंसी को हटाने के लिए या अनचाहे गर्भ को गिराने के लिए यूज़ किया जाता है। इस टैबलेट को कैसे यूज़ करना होता है, क्या इसके साइड इफ़ेक्ट होते हैं और कितने दिन की प्रेगनेंसी को इस किट के द्वारा हटाया जा सकता है, आज की इस वीडियो में सब कुछ जानने वाले हैं। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं आज की अब वीडियो। तो सबसे पहले दोस्तों बात करते हैं इस किट की। तो इसमें पाँच टैबलेट होती हैं। पहली टैबलेट जो बड़ी वाली आप देख सकते हो मिफेप्रिस्टोन होती है और बाकी की जो चार टैबलेट्स होती हैं ये वाली, ये ये मिसोप्रोस्टॉल की टैबलेट होती हैं। अब बात करते हैं कि आप मैक्सिमम कितने दिन की प्रेगनेंसी को इससे रिमूव कर सकते हो। तो 45 डेज़ की प्रेगनेंसी आप इससे रिमूव कर सकते हो और 45 डेज़ कैसे काउंट करने हैं वो भी मैं आपको बता देता हूँ। तो डेज़ काउंट करने के लिए आपकी पिछले मंथ की जो पीरियड्स की स्टार्टिंग की डेट थी वहाँ से लेकर के अब तक जो भी डेट हुए हैं उनको काउंट कर लीजिए। अगर 45 डेज़ ही होते हैं या उससे कम होते हैं तो इस टैबलेट का आप यूज़ कर सकते हो और अगर 45 डेज़ से ज़्यादा हो रहे हैं तो इस किट को आप यूज़ ना करें, फिर आपको डॉक्टर से ही कंसल्ट करना चाहिए। अब अब बात करते हैं इस टैबलेट को कैसे लेना है, क्योंकि बहुत सारे लोग यहीं पर मिस्टेक करते हैं, खाने में गलती कर देते हैं जिसकी वजह से पीरियड्स अच्छे से नहीं आते हैं और जो प्रेगनेंसी होती है वो ठीक तरह से रिमूव नहीं हो पाती है, जिसके बाद उनको काफ़ी ज़्यादा दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। तो देखिए, खाने का जो बेस्ट तरीका है, मान के चलिए आज से आपको स्टार्टिंग करनी है तो ये बड़ी वाली जो टैबलेट होती है इसे आप हल्के गुनगुने दूध के साथ रात में आज की डेट में ले लीजिए। उसके बाद जो बाकी की चार टैबलेट हैं इनमें से कोई भी दो टैबलेट कल रात में सेम उसी टाइम आपको ले लेनी है। उसके बाद बची हुई दो टैबलेट में से परसों एक टैबलेट सुबह ले लेनी है और एक टैबलेट रात में ले लेनी है। तो इस तरह से आप इस टैबलेट को ले सकते हैं, ये बिल्कुल सेफ तरीका है। अब बात करते हैं इस टैबलेट के साइड इफ़ेक्ट क्या होते हैं। तो दोस्तों, इस टैबलेट को खाने के बाद दो तरह के साइड इफ़ेक्ट आपको देखने को मिल सकते हैं। कुछ कॉमन साइड इफ़ेक्ट्स रहते हैं और कुछ सीरियस साइड इफ़ेक्ट्स रहते हैं। अगर कॉमन साइड इफ़ेक्ट्स आपको रहते हैं तो आप इसको इग्नोर कर सकते हैं, लेकिन अगर आपको कुछ इसके सीरियस साइड इफ़ेक्ट देखने को मिलते हैं तो आपको तुरंत डॉक्टर से कंसल्ट करना चाहिए। तो चलिए जानते हैं कौन-कौन से कॉमन साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं और कौन-कौन से सीरियस साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं। तो अगर कॉमन साइड इफ़ेक्ट की बात करें तो पेट में दर्द होना, हैवी ब्लीडिंग होना, थकावट महसूस होना, नोजिया या वॉमिटिंग होना, तो ये कुछ कॉमन साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं। इसके अलावा कुछ सीरियस साइड इफ़ेक्ट जैसे कि बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग होना या वेजाइना के आसपास इन्फेक्शन हो जाना या इनकम्प्लीट एबॉर्शन।